So hello friends, aaj ki जो वीडियो डेस्कटॉप के बारे में है, जिसमें मैं आपको कम बजट में लेटेस्ट जनरेशन का Pc तैयार करना बताने वाला हूँ। इस Pc में आपको गेमिंग और Video editing का काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मिलने वाला है और आपको स्पीड का इशू कोई भी नहीं आएगा, क्योंकि ये सबसे लेटेस्ट जनरेशन का processor इसमें मैं यूज़ करने वाला हूँ और इसमें कौन कौन से पार्ट्स लगने हैं, कौन सा processor आपको यूज़ करना है, वो सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। सो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो देर ना करते वीडियो को करते हैं स्टार्ट। प्लीज़ वीडियो पर कंटिन्यू बने रहिएगा। सो फ्रेंड्स, जिस Pc की मैं बात कर रहा हूँ इसमें आपको यूज़ करना है Core i three processor twelfth generation और ये I three twelve F है और इसमें आई जी पी यू नहीं आता। सो फ्रेंड्स, आपको इसमें ग्राफिक कार्ड लगाना वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि विदाउट ग्राफिक कार्ड जो आपको डिस्प्ले आउटपुट नहीं देगा। सो फ्रेंड्स, इसमें आपको बारह एम बी की कैचे मिल जाती है और बात करते हैं इसकी स्पीड की, तो आपको इसमें फोर पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ की टर्बो बूस्ट स्पीड मिलती है और ये processor आपको काफ़ी बेहतरीन स्पीड प्रोवाइड करने वाला है। सो फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं अब इस Pc में यूज़ होने वाले मदरबोर्ड की। सो फ्रेंड्स, बात करते हैं मदरबोर्ड की। मदरबोर्ड में फ्रेंड्स आपको L G S seventeen hundred socket वाला मदरबोर्ड इसमें परचेस करना होगा, जिसमें आपका ये processor ठीक से सेट होगा और ये सेवनटीन हंड्रेड को ही सपोर्ट करता है। चलिए बात करते हैं इसकी रैम सपोर्ट की फ्रेंड्स, तो इसमें आपको डी डी आर फोर और डी डी आर फाइव का सपोर्ट मिल जाता है। आप इसमें दोनों कैटेगरी के कोई से भी रैम यूज़ कर सकते हैं, वो आपके मदरबोर्ड पर डिपेंड रहेगा। और ये processor आपको D D R five RAM पर आपको अड़तालीस सौ मेगा हर्ट्ज़ तक की सपोर्ट करेगा। चलिए बात करते हैं अब इसके ऑपरेटिंग सिस्टम सपोर्ट की। सो फ्रेंड्स, आप लोग इसमें windows 11 काफ़ी स्मूथली यूज़ कर पाएंगे और आपको जी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देने वाला है और आपको बेहतरीन स्पीड का एक्सपीरियंस इस processor पे मिलने वाला है। आपको जो मदरबोर्ड इसमें यूज़ करना है कम बजट में फ्रेंड्स, तो आपको आसूस ब्रांड का prime H sixty one motherboard purchase कर लेना है और ये L G S seventeen hundred socket के साथ में आता है, जो आपको आठ से नौ हज़ार रुपये के बीच में मिल जाएगा। आप इसे ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ट्राई कर सकते हैं, जहाँ से आपको कम बजट में मिले वहीं से आप परचेस कर सकते हैं और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा। अगर फ्रेंड्स आपके साथ में बजट का इशू नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा better Asus Prime V sixty six use कर सकते हैं, ये काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड है जो आपको इससे काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। चलिए अब बात करते हैं इसमें ग्राफिक कार्ड की। सो फ्रेंड्स, आप लोग इसमें कम बजट में एनवीडिया का Quadro T four hundred two G B use कर सकते हैं। ये काफ़ी कम बजट में बेटर ग्राफिक कार्ड है जो आपको छः हज़ार से आठ हज़ार तक मार्केट में मिल जाएगा। और अगर आप थोड़ा सा बजट अपना बढ़ा सकते हैं, अमाउंट थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, तो आप इसमें एनवीडिया का क्वाड्रो टी सिक्स हंड्रेड ले सकते हैं, फोर जी बी और J G D D R six के साथ आता है, जो आपको मार्केट में पंद्रह से सोलह हज़ार तक का मिल जाएगा। बात करते हैं फ्रेंड्स इसमें रैम की, तो आप रैम इसमें डी डी आर फोर और डी डी आर फाइव लगा सकते हैं और ये आपके मदरबोर्ड पे डिपेंड रहेगा। अगर आपने मदरबोर्ड जो लिया है उसमें अगर आपके डी डी आर फाइव का सॉकेट है तो ये processor आपका डी डी आर फाइव को सपोर्ट करेगा और अगर आपके डी डी आर फोर है तो आप वहाँ पर D D R four RAM use कर सकते हैं।
चलिए अब बात करते हैं स्टोरेज की। सो फ्रेंड्स, आज की लेटेस्ट जनरेशन में आपको इसमें स्टोरेज के लिए SSD ही लगाना चाहिए और आपको काफ़ी अच्छी स्पीड मिलेगी। प्लस पॉइंट आपका ये है फ्रेंड्स, इसमें आप अपने मदरबोर्ड में ही SSD लगा सकते हैं क्योंकि इसमें M dot N V M E S S D लग जाएगी और आपको काफ़ी अच्छी स्पीड देगी। आप इसमें अपने यूज़ के हिसाब से SSD लगा सकते हैं, चाहे आप 240 लगाएँ चाहे 512 लगाएँ, अपने इतना यूज़ है जैसा बजट है आप इसमें लगा सकते हैं। और इसका SSD का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ। चलिए बात करते हैं अब इस Pc की Cabinet की। Cabinet में फ्रेंड्स आप अपने अकॉर्डिंग जैसे आपको Cabinet अच्छी लगे वैसी आप ले सकते हो। और इसमें मेन पॉइंट यही है फ्रेंड्स कि आप इसमें एस एम पी एस जो है वो कम से कम 450 वाट का लें और हो सके तो 550 वाट का ले लें, क्योंकि अगर आप फ्यूचर में कुछ भी अपग्रेड करेंगे तो इसमें आपको एस एम पी एस बदलने की ज़रूरत नहीं रहेगी। क्योंकि इस तरीके से आप अपग्रेड करेंगे, मान लीजिए आपने ग्राफिक कार्ड अपग्रेड किया तो उसकी पावर थोड़ी एक्स्ट्रा चाहिए होगी तो आपको एस एम पी एस भी चेंज करना पड़ेगा और जैसी अदर पार्ट की रिक्वायरमेंट रहेगी उसी हिसाब से S M P S change करना होता है। और 550 वाट का अगर आप लगाएंगे तो आपका आगे एस एम पी चेंज करने की प्रॉब्लम नहीं आएगी। बात करते हैं अब इसमें कीबोर्ड माउस की। कीबोर्ड माउस आप इसमें जो भी लगाना चाहें लगा सकते हैं। आपको जैसा कीबोर्ड माउस अच्छा लगे, वायरलेस वायर वाला, तो आप अपने यूज़ के हिसाब से इसमें यूज़ कर सकते हैं। वैसे तो आपको इसमें गेमिंग कीबोर्ड ही लगाना चाहिए क्योंकि ये आपका Pc जो है आप इसमें gaming, video editing, photo editing, graphics सारा काम कर सकते हैं, क्योंकि ये सबसे लेटेस्ट जनरेशन का processor है और काफ़ी परफॉर्मेंस आपको अच्छा होने वाला है क्योंकि इसमें आपके ग्राफिक कार्ड भी साथ में लगा है। सो फ्रेंड्स, लास्ट में रह जाता है हमारा Monitor, और Monitor आपको कम से कम 22 इंच से 27 इंच लेना है। और इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका डिस्प्ले IPS होना चाहिए क्योंकि आपको ग्राफिक्स के अच्छे एक्सपीरियंस नहीं मिलेंगे विदाउट IPS डिस्प्ले। और एक बात का हो सके तो ज़रूर ध्यान रखिएगा, इसमें रिफ्रेश रेट जो है आपको 144 हर्ट्ज़ का मिले तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस आपको इसमें गेमिंग और Video Editing का मिलने वाला है। सो फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप लोग अपने Pc को बिल्ड कर सकते हैं और इसमें अपने यूज़ के अकॉर्डिंग सारे पार्ट्स लगा सकते हैं। और इन सारे पार्ट्स का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से आप इसे परचेस कर सकते हैं। और अगर आप ट्राई करना चाह रहे हैं तो लोकल मार्केट में जहाँ से भी आपको कम बजट में मिले वहाँ से आप परचेस कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो Like Share जरूर करिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।